इसे लेकर मुख्यमंत्री विश्ण देव साय ने कहा कि प्रधान मंत्री आवास योजना गरिवों के कल्यान की योजना है पुरवर्दी वुपेस बगेल सरकार में राज्य के 18 लाग परिवार वन्चित हो गए थे बगेल सरकार ने गरिवों का हक सिर्फ इसले चीना था क्योंकि इस योजना में प्रधान मंत्री के नाम का जिक्र था प्धान मंत्री आवास यूजना के तरहत प्धान की गए स्विक्रिती को लेकर मुख्य मंत्री आवास में प्रेस को संभूचित किया मुख्य मंत्री विश्देव साई ने कहा कि 36 गड़ के लिए ये खुशी की बात है पिछले पांस साल में कॉंग्रेस की सरकार में पधानमंत्री आवास से वन्चित लोगों तक हम अपनी बात पहुचाना चाहते हैं मुख्यमंत्री में आरोप लगाया कि 47,090 लोगों के आवास की स्विक्रिती पिछली सरकार ने एक अलग यूजना बना कर दे थी इन में से 25,000 लोगों को आवास स्विक्रित किया था हम पिछली सरकार द्वारा की गई धोशना में कोई भीदभाव नहीं कर रहे हैं इसमें भी बज्जे हुए लोगों को आवास यूजना का लाब मिलेगा पांच साल कॉंग्रेस पार्टी की सरकार में अधान मंजरी आवास से बंचित हो गए थे उन तक पहुचाना चाहते हैं और इसी निमीद आज आज आप लोगों को यहां पर बुलाए हैं सबको मालूब है कि पिछले पांच साल जब चत्तिजगर में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी स्री भूपेस भगेल उसके मुख्या थे तो प्रधान मंतरी आवास यूजना जो गरिबों के लिए बहुत ही कल्यांत कारी यूजना है उनके सिर्व में चत्त देने का यूजना है जिसमें 18 लाग लोग बंचित हो गए थे तातकालीन सरकार राज्यांस जो 40% का राता है वो इसलिए जमान नहीं की कि यूजना में प्रधान मंतरी सब्द जुड़ा था और कही न कहीं इसका स्थे भारती जनता पार्टी की सरकार को और नरेद मोदी जी को चला जाता इसलिए 18 लाग गरीब लोगों का हग जिना गया और सबको मालूम है कि 2023 के विधान सबह चुनाओ परचार के दोरान हमारे देश के सबस्वी प्रधान मंतरी नरेद मोदी जी चर्थी जनता से वादा किये थे कि इस बार भारती जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो जो भी मुख्यमंतरी होगा वो मुख्यमंतरी सबसे पहला काम 18 लाग गरीबों का आवाज सुप्रित करने का करेगा हमारे आदने परधान मंतरी जी ने चर्थी गड़ की जनता से वादा किया था मोदी की गारेंटी में भी यह है और मुझे बताते हैं वे खुसी हो रही है कि 13 दिसंबर 2023 को हमारी सरकार सपत ली और 14 दिसंबर 2023 को पहला के मिनिट में ही हमारी सरकार ने 18 लाग परधान मंतरी आवास की सुप्रिती दे दी और जो 40% रासी राजजान सोता है उसकी व्योस्ता हमारी सरकार ने कर ली लेकिन यह आवास बनने में देरी इसलिए हुई कि उस वित्यवर्स में जो रख केंद्रांस 36 गड़का था चुकि प्रदेश की सरकार राज्यांत जमा नहीं की थी इसलिए भारत सरकार ने उस पर इसे को दोसरे राजवें आबंडित कर दिया था लेकिन जब नया मित्यवर्स आया दोहजार चोबीस और बच्चिस का तो कल ही हमारे 36 गड़ के लिए पूल को आट लाग चाली सजार नौसो एक तीस पुर्दानमंति आवास की स्विक्रिति भारत सरकार से मिली है और इसके लिए पूरे 36 गड़ के तरफ से 36 गड़ के तीन करोड जन्ता के तरफ से और विशेश कर प्रधानमंति आवास से जो लाभानित होंगे सब के तरफ से हमारे देश के असरस्वी प्रधानमंत्री सरी नरेन मोदी जी को बहुत बहुत उनको धनवाद करते हैं उनको साथमवाद करते हैं उन्होंने हमारे 36 गड़ को आट लाग चाली सजार नौसो एक तीस पुर्दानमंति आवास की स्विक्रिति दी है और हम लोगों ने अठार नाग प्रणमंति आवास की बात की है तो इसमें आट लाग चाली सजार नौसो एक तीस की सुप्रिति तो बिली है और इसमें कि एसी सी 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 तो हजार ग्यारह में से कि एसी सी सी तो हजार ग्यारह में जी सुची के लोग पिछले पांस साल में पंचित हो गए थे और शिर्व प्रणमंति आवास से लावानित हो गए थे लेकिन यहां की सरकार की निश्कृता के कारण या वनलब नहीं करवाने के कारण बंचित हो गए थे तो आज जो हम लोग प्रणमंति आवास की शुक्रित्ती मिली है उसमें से 6,99,331 प्रणमंति आवास यह दो हजार एससी सीची तो हजार ग्यारह वाली सुची में से हैं और बागी एक लाग 47,600 यह जो आवास पलस वाले आवास पलस जिस प्रदेश ने सीची तो हजार कारह की सुची वालों को प्रणमंति आवास का निर्माट करवा दिया उनके हाँ आवास पलस भी सुरू हुआ तो हमारे यहां तो एसी सीची तो हजार ग्यारह के लोगी लाब नहीं ले पाए थे तो आवास पलस का तो प्रस्न ही नहीं उता था लेकिन आज एक साथ एसी सीची तो हजार ग्यारह का छे लाख निरानमय हजार तिनसो एक तीस और उसके साथी साथ एक लाख सैंतालीस हजार छे सो यह आवास पलस वाले हैं जिनकी भी सुर्गिर्ती 36 गड़ को मिली है और बाकी पीएम जन्मन योजना जो बीवी ठीजी लोगों के लिए है विशेस विच्छनों सुर्थिस जन्जाती के लोग जो राजपस्री के दत्तक पुद्र कही जाते हैं इसे कोर्वा विरोर अभूज माडिया पंडो वैगा इनके लिए जो पीएम जन्मन योजना हमारे प्रधानमंत्री की चला रहे हैं उसमें 26,64 यह प्रधानमंत्री आवास बन रहा है बहुत पूर्ण भी हो चुके और आप लोग को यह भी हम बताना चाहेंगे कि पिछली कॉंग्रिस की सरकार ने जब विधान सभा का चुनाव आया तो यह के प्रधानमंत्री आवास योदना का सुरुवाद पिया था जिसमें 47,90 लोगों के शुक्रती दी थी उन्होंने और एक किस्ट भी जारी किया था 25,000 का हम लोग कोई बहुत भावनी करते हुए उनको भी अपने आवास योदना में सामिल कर लिये हैं और दूसरी किस्ट जारी कर दिये हैं और दूसरी किस्ट भी उसमें जारी कर रहे हैं तो यह उदारता हमारी 70 की सरकार ने इन 47,90 लोगों के उपर में भी किया है और पिछले जन्वरी से लेकर ये अगस्त तक ये आठ महने में एक लाक निनानवे हजार प्रधानमंती आवास का निर्माड जो कई अधूरे थे उसको भी पूर्ण कराने का काम शत्रीड़ की सरकार ने किया है इस तरह से कूल मिलाके हम लोग आने वाले समय में जो 18 लाक प्रधानमंती आवास की बात कही थी वो 18 लाक आवास गरिभों को हमारी सरकार देने के लिए बचन बद्ध है